मंग्य वीरे, मुझे कहानी सुन बेना नीन नहीं आते मैं कहानी सुनाओंगा तो सो जाएगी ये ना कहानी है अंगरेजी राज के उस वक्त की जब सब लोग उनके खिलाफ एक जुठ हो रहे थे सिवाए एक शक्स के क्योंकि उसको लगता था कि अंगरेज भुरे नहीं है उसका नाम था मंगा घर के किसी स्यानी आद्मी को बुला लूँ स्याना ही हो जी मैं वो तो उस दिन ऐसी रच्चों के साथ थोड़ा हो जिन्दगी की हर दोड में अबबल परिवार का सबसे लाइक लाडला काम दाम कुछ करना ने सारा दिन जरते ही रहा ना बस हाथों का तो पता नहीं पर उसके पैरों में जादू था पैसे नहीं ले सकते जी दादी केती है इससे शफाच ले जाती है क्या तो नोकरी करोगे सच धजबन खन चले किधर बदली हुई है कैसे आज ये नजर अपनी ही दुनिया का राजकुमार था वह और एक दिंग उससे अपनी राजकुमारी भी मिल गई राजकुमारी कौट सर्गी कुछे कान नहीं सुनी है चुप-चप सुन नेनों से बढ़ ले आपके गाव में दिल लग गया जी राज आती लड़को को ना यह रोपने से सार फट जाते हैं नकु गड़ाई है वे मार रही तेरी रग में रगने चाहू कानी राजकुमारी शुरू की है तो तो रही कातम करनी चाहिए मैं अपनी इपोती का रिष्टा एक अंग्रेज के नोकर से कर दूँ नहीं जी आपको गलत फैमी हुई है जी अंग्रेज बुरे लोग नहीं है महाराजा के हुकम के मुताबिक आप सब को दो खाली करना करेगा कान्दी जी ने कहा है कानून से बढ़ कर कुछ नहीं होता है कानून से बढ़ा काजा होता है लाला जी सारा कुछूर मंगे का है बत बुरा किया मंगे ने मैं मंगे नहीं छट दूका दिया उसने हमको तुझे गया लगता है? तुम लोग की तकलीफ का हैसास नहीं मुझे? अगर तुझे तकलीफ का हैसास अता है तो अंगलेजों के ताल बेना चाड़ता तू तू बड़ा मतलब भी निकला मंगे हैं तू सरद्णा जंदे नहीं आधी, तू नहीं आधी कि मैं तू पर अंगी को राजकुमारी नहीं मिलेगी तू ना जाल दाधी नअ बनम मैंने थो जूना को कहानी कहानी आगे तुझे खुद नि आती हो और मुझे सुना रहा है